Hello everyone, प्रवीन चौधर यानि कि आपके PC बाबा का आप सभी लोगों को पहे दिल से नौशकार So finally कल आपका वो दिन आ रहा है जिसमें कि आपका CSET का एक्जाम जो है वो होने जा रहा है यानि कि CSK टैक को पाने के लिए जो सबसे पहला पढ़ाव है उस पढ़ाव को आप हासिल करने जा रहा है सब बुले काफी डर लग रहा है सब समझ में नहीं आ रहा कि क्या सही में मेरी प्रिपरेशन जो है वो हो चुकी है क्या क्या सही में में अपना 100% जो है वो दे पाऊंगा क्या क्या सारे questions का जवाब जो है वो में दे पाऊंगा क्या ये बुले समझ में नहीं आ रहा है तो guys आज का जो ये वीडियो है इस वीडियो में मैं आपको आप ही के बारे में कुछ important बाते जो है वो बताने जा रहा हूँ जिससे कि मुझे ऐसा रखता है that you will feel some kind of motivation कि नहीं यार ऐसा नहीं है कि मैंने preparation नहीं किया है ऐसा नहीं है कि मेरी पढ़ाई नहीं हुई है और ऐसा नहीं है कि मैं अपने exam में पास नहीं हो पाँगा सबसे important जो चीज होती है वो है positivity अपने आप के बारे में positive सोचना अपने preparation के बारे में positive सोचना और frankly अगर मैं बूलू न तो अगर मैं preparation की बात करूँ तो यार कभी भी कोई भी इनसान किसी भी जंग के लिए 100% prepared नहीं होता है तो सब कौन से सी चीज है जो कि हमें किसी भी जंग में pass करवाती है या फिर fail करवाती है वो है आपका attitude वो है आपका सोचना वो है आपका लड़ने का जजबा हो रखना जहां पर आप यह सोचते हो कि ठीक है जैसा हुआ जो हुआ preparation किया कि नहीं किया लेकिन मैं इस लड़ाई को अच्छे तरीके से लड़ूँगा अपना 100% 100 नहीं 200% जो है वो देनी की पूरी की पूरी कोशिश करूँगा पूरे positivity के साथ में फिर उसके बाद में result चाहे जोगज भी हो लेकिन एक बात मैं आपको और बता दूँ कि सर आपके पास में सिर्फ इतना ही नहीं इसके लावा बहुत बड़ा कारण है जिसकी वज़े से आप ये ensure कर सकते हैं कि कल का जो exam है ना उस exam में आप तहल का मचाने ही वाले हो कहां कमी छोड़ी आपने अपनी पढ़ाई में मुझे बताई ये ज़रा एक बार कहां कमी छोड़ी सर CSET का examination जहां पे अगर मैं normally बात करूँ तो trend ऐसा रहा है कि 80-90% बच्चे जो है वो पास हो जाते हैं normally trend जो है वो ऐसा रहा है कि 80-90% बच्चे जो है वो पास हो जाते हैं उस exam में भी पिछले दो महिने से आपने अपनी जीजान जो है वो लगा दी मेरे दोस्त regular classes की बात करो पुरे इमानदारी से आपने वो classes को जोइन किया है revision classes की बात करो पुरे इमानदारी से आपने revision classes को जोइन किया है marathon classes की बात करो पुरे इमानदारी से सुबह से लेके शाम तक घर वाले ये बोलने पे आगे कि बटा बसकर बहुत हो गया आज के लिए इतना काफी है बट फिर भी तुम बैठे रहे मेरे दोस्त फिर भी तुम बैठे रहे फिर उसकी बात में sir life booster class जो है वो भी हमने अच्छे दरगी से अटेंड करी एक भी quiz जो है वो हमने नहीं छोड़ा एक भी mock test जो है वो हमने नहीं छोड़ा जहां पे जो questions मिले हर एक question का preparation जो है वो हमने कर डाला अभी बहुत ध्यान सो सुनिएगा sir हो सकता है कि जो आपका कल का paper रहेगा जिसमें 140 questions आप से पूछे जाएंगे हो सकता है कि उसमें से 4, 5 या 10 questions का जवाब जो है वो आपको नहीं आ पार हो लेकिन मुझे आपके उपर इस बात का पूरा यकीन है पूरा भरूसा है कि ये बिल्कुल भी नहीं होने वाला है कि आप fail होके वापस है क्योंकि preparation में कमी नहीं रही है दोस्त अगर आपको कहीं पे भी कुछ लग रहा होगा कोई doubt अगर जा रहा होगा तो उसका सिर्फ औस एक ही कारण रहेगा वो है negativity रहना चलिए एक्जाम में वही आने वाला है जिसका preparation मेंने किया है एक्जाम में वही आने वाला है जिसका preparation मेंने किया है और वहाँ पे एक्जाम में बिना किसी panic हुए बिना panic हुए मैं जो वहाँ पे solve करूँगा अपने 100% positive attitude के साथ में solve करूँगा अगर एक आदे कोशन का जवाब मुझे नहीं आता तो तुपका वारूँगा लेकिन कोई बात ने, that's okay लेकिन ये मुझे आज confirm पता है कि मैं fail होने वाला नहीं हूँ क्योंकि preparation जो है वो मैंने बहुत अच्छे द्रेगे से करी है कल 120 मिनट आपके पास में रहेंगे और वो 120 मिनट जैसे शारुख खाने चक्द इंडिया में कहा था कि ये 70 मिनट आपसे कोई नहीं चीन सकता है सेम वैसे ही मैं यहां पर भी आपसे कहना चाहूंगा कि कल के जो 120 मिनट होंगे न वो पूरे के पूरे सिर्फ और सिर्फ तुमारे होंगे और वो 120 मिनट को कैसे यूज करना है कैसे नहीं यूज करना है यह आज तुमारे प्रवीन से तुमको नहीं बताएंगे तुम्हें पता है बस इतना कहने चाहूंगा कि आपको वो 120 मिनिट पूरे positive attitude के साथ में बिना किसी panic के अच्छे तरीके से utilize करने हैं सोच समझ के question का जवाब जो है वो आपको देना है आराम से पढ़ेंगे समझेंगे question को उसके बाद में जवाब जो है वो आपको देना है आप simply वहाँ पे solve करते जाएंगे जिनका answer नहीं आ रहा होगा उनको एक बार के लिए skip कर देंगे और जवाब कब देंगे सबसे आपकरी में जाके सबसे last में जाके दोस finally मैं आपको यही कहना चाता हूँ कि preparation जो है वो तुमारी हो चुकी है चाहिए जितनी भी हुई होगी अगर दो महने पहले start किया था तो बहुत अच्छी बात है अगर एक महने पहले start किया था तो भी बहुत अच्छी बात है क्योंकि याद रखेगा अगर मैं पहले से लेके यानि कि August 2020 से लेके अभी तक की बात करूँ ऐसे भी लोग है ऐसे भी students है जिनोंने 10 दिन के बढ़ा आपने एक महने या दो महने भी पढ़ाई करी होगी तो क्यों आपका एक्जाम जो है वो पास नहीं होगा जरूर पास होगा मुझे आप पे बिलीव है कि आप उस एक्जाम को पास करेंगे पूरी CS कार्ट इंडिया के टीम को आपके उपर भरोसा है क्योंकि हमने आपकी मह जहने तो जो है वो देखी है और आप कल का एक्जाम जो है वो जरूर पास करेंगे मेरी और मेरी पूरी टीम के तरफ से CS कार्ट इंडिया की पूरी टीम के तरफ से आप सभी लोगों को कल के लिए all the very best और मुझे बता है कि जो कल की जंग है इस जंग को आप बहुत पीपर के बाद में तिल दें टेक केर बबाई